हेलो दोस्तों, आप सब स्वागत है Commerce Gyan चैनल में। आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। आज हम सब देखने वाले हैं अकाउंटिंग। हम आपको बता दें, अगर हमसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर इंस्टाग्राम आईडी दी हुई ना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बेसिकली इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि क्या Meaning एंड डेफिनेशन होता है अकाउंटिंग का, फीचर क्या है, स्कोप क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, और साथ ही साथ देखेंगे फंक्शन क्या है अकाउंटिंग का, एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है अकाउंटिंग का। चलो दोस्तों, अपने इस लेक्चर को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ Meaning ऑफ accounting. तो यहाँ पे दिया हुआ कि accounting is the process of recording financial transaction pertaining to a business. The accounting process includes summarizing, analyzing and reporting these transactions to oversight agency, regulator and tax collection entities. इसका कहने का मतलब ये है कि अकाउंटिंग अर्थात लेखांकन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें बिजनेस की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को हम रिकॉर्ड करके रखते हैं, जैसे कि बिजनेस के लेन देन, लाभ हानि, सामान खरीदना व बेचना, कंपनी के ऊपर लोन, कंपनी की संपत्ति आदि को अकाउंटिंग के माध्यम से हम सुव्यवस्थित करते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि कंपनी को सुचारू रूप से चलाने के लिए अकाउंटेंट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि कंपनी को कब फ़ायदा हो रहा है, कब नुकसान हो रहा है, कंपनी को कितना टैक्स पे करना है, कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटस क्या है। सो इन चीज़ों को मैनेज किए बिना कंपनी सुचारू रूप से नहीं चल पाएगी या तो कंपनी नुकसान में आ जाएगी। ठीक है, आगे देखते हैं कि डेफिनेशन क्या है अकाउंटिंग का। तो बहुत सारे यहाँ पे दिया हुआ है कि accounting according to American Institute to certified public accountant. तो ये कहते हैं कि अकाउंटिंग is art, यानी कि अकाउंटिंग एक कला है जिसके थ्रू हम रिकॉर्डिंग, क्लासीफाइंग या समराइज करते हैं एक सिग्निफिकेंट मैनर में। जो भी ट्रांजेक्शन या इवेंट होते हैं उसको मॉनेटरी टर्म में हम नोट डाउन करते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं कि according to American American accounting association के थ्रू ए ए ए, ठीक है, तो ये कहते हैं कि accounting refer to to the process of identifying, measuring and communicating economic information, यानी कि अकाउंटिंग क्या कहता है कि एक प्रोसेस है जिसमें हम आइडेंटिफाइंग, मेजरिंग या कम्युनिकेटिंग करते हैं किसी भी इकोनॉमिक इंफॉर्मेशन को इकोनॉमिक मैनर में। ठीक है, आगे देखते हैं कि फीचर क्या है अकाउंटिंग का। तो बहुत सारे यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे कि फर्स्ट है कि monetary transaction. Accounting basically monetary transaction में होता है। ठीक है, ये हिस्टोरिक नेचर का होता है, यानी कि जो आप नोट डाउन करेंगे वो हम एक साल बाद, दो साल बाद, पाँच साल बाद भी देख सकते हैं। तो थर्ड है लीगल रिक्वायरमेंट, यानी कि अकाउंटिंग लीगल रिक्वायरमेंट में भी ये, ये, ये यूज़ होता है। फोर्थ है कि एक्सटर्नल यूज, यानी कि जो भी क्रेडिटर होते हैं या हमारे जो इन्वेस्टर होते हैं या गवर्नमेंट होती है, जो भी चीज़ें कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं ये यूज कर सकते हैं अकाउंटिंग के थ्रू। ठीक है, फिफ्थ है कि ये डिस्क्लोज ऑफ फाइनेंशियल स्टेटस, ये डिस्क्लोज करती है कि फाइनेंशियल स्टेटस क्या है किसी भी कंपनी की। सिक्स है कि इंटरिम रिपोर्ट, यानी कि ये इंटरिम रिपोर्ट रिप्रेजेंट करती है अकाउंटिंग के थ्रू, क्योंकि ये जो भी फाइनेंशियल स्टेटस है कंपनी की, जो भी काम कर रही है कंपनी, वो भी ये अकाउंटिंग के थ्रू हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। financial accounting प्रोसेस, यानी कि accounting process, accounting basically financial process में भी यूज़ हो सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं स्कोप क्या है अकाउंटिंग का। तो बहुत सारे हैं, जैसे कि बिजनेस फोरकास्टिंग में, प्रॉपर डिसीजन मेकिंग में हम यूज़ कर सकते हैं अकाउंटिंग को। करेक्ट टैक्सेशन में, यानी कि जब हम टैक्सेशन पे करते हैं या टैक्स पे करते हैं तो वहाँ पे अकाउंटिंग का हम यूज़ कर सकते हैं। रिप्लेसिंग मैनर, यानी कि जब हम बिजनेस को रिप्लेस करना चाहते हैं या किसी ये और बिजनेस में हम शिफ्ट होना चाहते हैं तो हम अकाउंटिंग के माध्यम से ये हमको प्रोवाइड करता है हेल्प, ठीक है। उसके बाद analysing to performance of business, यानी कि हम जब एनालाइज करते हैं किसी भी परफॉर्मेंस किसी भी बिजनेस की तो हम यहाँ पे हेल्प प्रोवाइड करते हैं। Analysing the financial status of a business, जब हम एनालाइज करते हैं किसी भी फाइनेंशियल स्टेटस को किसी भी बिजनेस की तो यहाँ पे भी हमको हेल्प प्रोवाइड करता है। डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, यानी कि जो भी आज, आज हम हमारी जो भी फाइनेंशियल स्टेटस है ये पाँच साल बाद हम जब देखेंगे तो ये पता चलता है कि हमारी फाइनेंशियल स्टेटस प्रीवियस ईयर क्या थी, तो ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में भी हमको हेल्प प्रोवाइड करता है। हेल्पिंग टू रियलाइजिंग ऑफ डेप्ट, ठीक है, यानी कि क्या डेप्ट होगा या क्या डेप्ट है हमारे पास, ये हेल्प प्रोवाइड करता है अकाउंटिंग के थ्रू। प्रिवेंटिंग एंड डिडक्टिंग फ्रॉड, यानी कि प्रिवेंट करता है या डिडक्ट करता है फ्रॉड को। हेल्प टू मैनेजमेंट, यानी कि हेल्प प्रोवाइड करता है मैनेजमेंट को, कौन, अकाउंटिंग, ठीक है। देखते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्या है अकाउंटिंग के, तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव यहाँ पे दिए हुए हैं। टू केप्ट सिस्टमेटिक रिकॉर्ड, यानी कि हम सिस्टमेटिक के थ्रू हम रिकॉर्ड रख सकते हैं अकाउंटिंग के माध्यम से, ठीक है। To determining profit and loss, यानी कि अकाउंटिंग में हम प्रॉफिट एंड लॉस को भी एक अकाउंट बनाते हैं तो हम डिटरमाइन कर सकते हैं इसको इजीली। थर्ड है कि असर्टेनिंग फाइनेंशियल पोजीशन, यानी कि किसी भी बिजनेस की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है हम असर्टेन कर सकते हैं। उसके बाद है कि टू कम्युनिकेट द इंफॉर्मेशन, ठीक है, यानी कि जो भी हमारी कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटस है, कंपनी की जो भी फाइनेंशियल पोजीशन है, हम कम्युनिकेट कर सकते हैं, या जो भी इन्वेस्टर होते हैं या क्रेडिटर होते हैं, डेप्टर होते हैं या गवर्नमेंट को, ठीक है, कि हमारी ये कंपनी की इंफॉर्मेशन है, यानी कि कंपनी की स्टेटस ये है, ठीक है। फंक्शन क्या होते हैं अकाउंटिंग के, कैसे काम करता है, तो बेसिकली फर्स्ट है कि आइडेंटिफाइंग, ठीक है, जो भी ट्रांजेक्शन होते हैं उसको आइडेंटिफाइंग करेगा, उसके बाद उसको रिकॉर्डिंग करेगा, क्लासीफाइंग करेगा, समराइजिंग करेगा, एनालाइज करेगा, उसके बाद इंटरप्रेटिंग करेगा, उसके बाद कम्युनिकेट करेगा, ठीक है। तो ये फंक्शन होता है कि अकाउंटिंग का, ये इसके थ्रू एक चक्र है, इसके थ्रू ये घूमता रहता है, ठीक है। एडवांटेज क्या है अकाउंटिंग का, तो बहुत सारे एडवांटेज है किसी भी अकाउंटिंग के, ठीक है। तो जैसे कि है यहाँ पे हेल्प इन मैनेजमेंट, यानी कि ये हेल्प प्रोवाइड करता है मैनेजमेंट को। सब्सटीट्यूट टू मेमोरी, यानी कि आज जो नोट डाउन करेंगे हम पाँच साल बाद भी, भी देख सकते हैं कि क्या ट्रांजैक्शन हुआ था, ठीक है। तो ये सब्सटीट्यूट है मेमोरी का। कंपैरेटिव स्टडी कर सकता है, यानी कि अपनी बिजनेस या दूसरे के बिजनेस से हम कंपैरेटिव स्टडी कर सकते हैं कि किसका परफॉर्मेंस अच्छी है किस कंपनी का, ठीक है। सेटलमेंट ऑफ टैक्सेशन लाइबिलिटीज़, या सेटलमेंट कर सकते हैं लाइबिलिटीज़ में जो भी सेटलमेंट होता है तो उसमें ये हेल्प प्रोवाइड करता है, ठीक है। Evidence in court, sales in of business, यानी जब सेल्स करते हैं बिजनेस को तो उसमें भी हेल्प प्रोवाइड करता है। असिस्टेंट टू इन्वॉल्वमेंट पर्सन, यानी कि असिस्ट करता है जो भी इन्वॉल्व होते इन्वॉल्व होते हैं किसी भी बिजनेस से, तो ये अकाउंटिंग वो असिस्ट करता है उनको, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है अकाउंटिंग के, तो बहुत सारे यहाँ पे, जैसे कि नॉन मॉनेटरी टर्म्स ओवरलुक्स, यानी कि जो भी नॉन मॉनेटरी ट्रांजेक्शन होते हैं उसको हम नोट डाउन नहीं करते हैं, जैसे कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
उसके बाद सेकंड है कि ओरिजिनल कॉस्ट को हम भी रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग क्या है टैक्स टैक्स की वजह से, टैक्स पे करने की वजह से वो वो ओरिजिनल जो भी कॉस्ट होता है या जो जो भी चीज़ें होती हैं ठीक ढंग से वो नोट डाउन नहीं करते हैं, ठीक है। थर्ड है कि पॉसिबिलिटीज़ ऑफ मैनिपुलेशन, यानी कि बहुत सारा पॉसिबिलिटी होती है, है कि ये मैनिपुलेट कर सकते हैं अकाउंटिंग के थ्रू। फोर्थ है कि बेस्ड ऑन एस्टिमेट, यानी कि बहुत सारी चीज़ें बेस्ड होता है एस्टिमेट से। फिफ्थ है कि रूल ऑफ कंसिस्टेंसी, बहुत सारे रूल इसमें ऐसे लगते हैं कि जो फेक हैं, तो इस तरह से बहुत सारे डिसएडवांटेज एग्जिस्ट करते हैं किसी भी अकाउंटिंग में। Thank you everyone watching my videos. आप लोग लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।